हेलो एवरीवन CTET 2022 के आराम सीरीज में आप सभी का फिर से स्वागत है। आज के लेक्चर में हम देखेंगे DIAGNOSTIC TEST और REMEDIAL TEACHING क्या होता है, इसके बारे में आज के लेक्चर में हम जानेंगे। और जो पिछला लेक्चर था उसमें हम जान चुके हैं कि सीसी ही क्या है, कौन कौन से टूल्स एंड टेक्निक्स जिसका यूज़ किया जाता है बच्चों को इवेल्युएट करते वक्त, और लैंग्वेज में इवेल्युएशन क्यों ज़रूरी है, इसके बारे में हमने लास्ट टॉपिक में जाना था। और आज का जो टॉपिक है वो है हमारा DIAGNOSTIC TEST and REMEDIAL TEACHING, जैसे हमें पता चल चुका है। और इसके पहले के जितने भी टॉपिक्स है सारे कवर कर लिए गए हैं। इनको देखने के लिए आपको जाना होगा चैनल की playlist CTET 2022 LANGUAGE PAPER 1 and paper 2, जहां आपको सारे लेक्चर सीक्वेंस में मिल जाएंगे। इन लेक्चर्स को देखकर आप सीटेट की प्रिपरेशन कर सकते हैं। आते हैं आज के टॉपिक पे जो है DIAGNOSTIC TEST। देखिए, हमने जब सीसी की बात करी थी तो वहाँ हमने कंसेप्ट पढ़ा था, बच्चों की लर्निंग में इंप्रूवमेंट लेकर आना, बच्चों की परफॉर्मेंस में इंप्रूवमेंट लेकर आना। तो ये परफॉर्मेंस में इंप्रूवमेंट कैसे आता है? जब बच्चों का हम एक टेस्ट कंडक्ट करते हैं जिसके बेसिस पे हमें ये पता चलता है कि बच्चा कहाँ गलतियाँ कर रहा है, उस टेस्ट के बेसिस पे हम ये जानते हैं कि बच्चे को किस एरिया में, किस कंसेप्ट में प्रॉब्लम हो रही है, कहाँ पे वो एरर्स कर रहा है और किस तरीके से हमें उसको आइडेंटिफाई करना है। तो इसके लिए हम एक टेस्ट कंडक्ट करते हैं जिसे कहते हैं DIAGNOSTIC TEST। ये एक इनफॉर्मल टेस्ट होता है जो हम chapter या यूनिट के एंड में लेते हैं, सिर्फ ये जानने के लिए कि जो यूनिट या chapter बच्चे ने पढ़ी उस chapter में या यूनिट में बच्चे को कहाँ पे प्रॉब्लम है, कहाँ पे वो एरर कर रहा है, कहाँ पे वो गलतियाँ कर रहा है। तो ये एक ऑथेंटिक प्रूफ बन जाता है जिसमें हमें एक ऑथेंटिक रिसोर्स मिलता है, एक ऑथेंटिक आइडिया मिलता है कि बच्चे को किस एरिया में हेल्प की ज़रूरत है। क्योंकि देखिए, अगर हम ये बात करें कि टीचर बच्चों को क्लास में ऑब्जर्व करती है तभी भी ये पता लग सकता है कि बच्चा कहाँ पे प्रॉब्लम फेस कर रहा है, लेकिन ध्यान रखिएगा वो एक ऑथेंटिक प्रूफ नहीं रहेगा, क्योंकि हो सकता है कि क्लास में जब टीचर बच्चे को ऑब्जर्व कर रही हो तो बच्चे का ध्यान कहीं और हो, हो सकता है ब-, बच्चा क्लास में अटेंटिव ना हो, हो सकता है कि बच्चे ने वो कंसेप्ट पहले ना पढ़ा हो, इसलिए एक ऑथेंटिक प्रूफ नहीं बन पाएगा। टेस्ट के जरिए एक ऑथेंटिक प्रूफ बन पाएगा जिसमें हम ये बता पाएंगे कि एक्चुअली में कौन सा एरिया है जहाँ बच्चे एरर्स कर रहे हैं और किस तरीके की हेल्प उन्हें चाहिए। तो ये बात हुई DIAGNOSTIC TEST की। DIAGNOSTIC TEST के बाद आता है REMEDIAL TEACHING, जिसमें बेसिकली हम बच्चे को ये बताते हैं कि किस तरीके से जो कंसेप्ट उसने पढ़ा, जहाँ पे वो गलतियां कर रहा है, वहाँ पे वो किस तरीके से इम्प्रूवमेंट ला सकता है। तो REMEDIAL TEACHING ये भी एक तरीके की टीचिंग ही है, इसमें भी हम बच्चे को पढ़ाते ही हैं, लेकिन सिर्फ वो टॉपिक्स, वो एरिया जहाँ पे बच्चे को remedies की ज़रूरत है, जहाँ बच्चों को सॉल्यूशन की ज़रूरत है, जिस एरिया में प्रॉब्लम है, जहाँ पे उनको एक सपोर्ट या गाइडेंस की ज़रूरत है, सिर्फ वो टॉपिक्स, वो कंसेप्ट बच्चे को पढ़ाए जाते हैं। वो होती है REMEDIAL TEACHING जो टेस्ट के बाद, DIAGNOSTIC TEST के बाद कंडक्ट की जाती है, ताकि बच्चे को जिस एरिया में प्रॉब्लम आ रही है उसमें उसको गाइड किया जा सके, सपोर्ट किया जा सके। वो होता है REMEDIAL TEACHING। तो इसका एक पूरा प्रोसेस है, वो पूरा प्रोसेस हम देख लेते हैं कि क्या है। जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हैं, सबसे पहले हम कंडक्ट करते हैं DIAGNOSTIC TEST।
जब हम बच्चे का टेस्ट कंडक्ट करते हैं, उसके बाद हम उनके एरर्स एनालाइज करते हैं, यानी कि किस किस एरिया में बच्चे को प्रॉब्लम है या वो डिफिकल्टी फेस कर रहा है। हो सकता है बच्चे को वर्ब पहचानने में दिक्कत आ रही हो, वर्ब आइडेंटिफाई करना, वर्ब यूज़ करने में एरर आ रहा हो, या बच्चा स्पेलिंग्स में एरर कर रहा हो। तो बेसिकली हमें वो एरियाज फाइंड करने हैं, एनालाइज करने हैं जहाँ पे बच्चा गलतियाँ कर रहा है। उसके बाद हम प्लान आउट करते हैं रेमेडियल क्लास कि यानी कि बच्चा अगर वर्ब्स आइडेंटिफाई करने में या वर्ब वाले कंसेप्ट में उसे प्रॉब्लम है तो वो किस तरीके से सॉल्व की जा सकती है, उसके लिए क्लास प्लान आउट करना। जब हम क्लास प्लान आउट कर लेंगे फिर वो क्लास हम कंडक्ट करेंगे, यानी कि एक डे हम फिक्स करेंगे जहाँ बच्चे को remedial teaching दी जाएगी। जब बच्चे को remedial teaching दी जाएगी उसको किस तरीके से वो कंसेप्ट इंप्रूव करना ये बताया जाएगा, उसे सपोर्ट किया जाएगा, वो रेमेडियल क्लास में होगा। फिर इसके बाद दोबारा से हम उनकी लर्निंग असेस करेंगे ये जानने के लिए कि जो हमने उन्हें remedial teaching दी, रेमेडियल क्लास दी, उसका क्या फ़ायदा रहा, क्या बच्चे ने उसे कुछ सीखा, क्या बच्चे ने जिस एरिया में गलतियां करता था उसमें इंप्रूवमेंट लेकर आया या नहीं। ये है remedial teaching का प्रोसेस और इसलिए बच्चे को हम remedial teaching देते हैं। इसका हम नेचर जान लेते हैं कि नेचर क्या है, मतलब कि जब हम बच्चे को remedial teaching की बात कर रहे हैं तो क्या-क्या इसमें हम देखते हैं। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है, remedial teaching में हम बच्चे को जो गलतियां कर रहा है उसे करेक्ट करवाने में हेल्प करते हैं और साथ के साथ हम ये अश्योर करते हैं कि बच्चा वो गलतियां दोबारा नहीं करेगा। फॉर एग्जाम्पल, बच्चा सिंगुलर और प्लूरल में गलती कर रहा है तो किस तरीके से वो सिंगुलर और प्लूरल का कंसेप्ट अपना क्लियर कर सकता है, उस चीज़ के बारे में हम remedial teaching में पढ़ाते हैं। फिर यहीं पे जब बच्चा remedial teaching ले रहा होता है तो वो साथ के साथ अपने ही एरियाज, जिस एरिया में उसे प्रॉब्लम है उसे एनालाइज करता है, detect करता है, समझता है कि वो किस तरीके की गलती कर रहा था, किस तरीके से उसे कंसेप्ट को करेक्ट करना है, इंप्रूव करना है। यहाँ बच्चा खुद एफर्ट्स लेता है इस चीज के लिए, उसे रेक्टिफाई करने के लिए। थर्ड is individualised है नेचर में, मतलब कि जिस बच्चे को जिस एरिया में प्रॉब्लम है वहाँ उस पर इंडिविजुअल अटेंशन दिया जाता है, इंडिविजुअल फोकस किया जाता है, इंडिविजुअल सपोर्ट दिया जाता है बच्चे को, ताकि वो बच्चा उस एरिया में दोबारा गलती ना करे। और ये लर्निंग स्टाइल पे डिपेंड करता है, बेस है, यानी कि जिस स्टाइल में बच्चा लर्न करना प्रेफर करता है उसी स्टाइल को यहाँ पे यूज किया जाता है बच्चे को पढ़ाने के लिए। देखिए, remedial teaching का टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बेस पे आपको हर एक पेपर में, चाहे पेपर वन हो या पेपर टू हो या लैंग्वेज वन हो लैंग्वेज टू हो, आपको हर जगह इसका एक क्वेश्चन पक्का देखने को मिलेगा। क्वेश्चंस की प्रैक्टिस के लिए आपको जाना होगा Delhi Bytes की ऑफिशियल वेबसाइट पे, जहां पर आपको कोर्स एंड मॉक टेस्ट दोनों देखने को मिलेंगे। मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करने के लिए आपको करना होगा थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन। जब आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो वहाँ पे आपको CTET के दो मॉक देखने को मिलेंगे। एक है फुल फ्लेज मॉक टेस्ट जिसमें डेढ़ सौ नंबर का पूरा पेपर दिया गया है। दूसरा है टॉपिक वाइज मॉक टेस्ट जिसमें आपको बताया गया कि हर इंपॉर्टेंट टॉपिक पे किस तरह के क्वेश्चंस आए हैं। तो ये जो टॉपिक है remedial teaching and diagnostic test, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बेस पे भी क्वेश्चंस आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। तो इनके क्वेश्चंस को ज़रूर अटैम्प्ट कीजिएगा ताकि आपको टॉपिक्स के किस तरह के क्वेश्चंस आए ये पता चले, और साथ ही साथ फुल फ्लेज मॉक टेस्ट पे अटैम्प्ट करना ताकि टाइम मैनेजमेंट की स्किल आप में डेवलप हो सके। इसी के साथ आते हैं कुछ ऐसे क्वेश्चंस देख लेते हैं जो प्रीवियस ईयर में दिए गए हैं। जैसे कि पहला क्वेश्चन है, एक टेस्ट क्लास में कंडक्ट किया गया at the end of language course, मतलब टीचर जो कोर्स पढ़ा रही थी उसके बाद एक टेस्ट कंडक्ट किया गया ताकि remedial teaching दी जा सके। कौन सा टेस्ट है? अभी हमने पढ़ा इसके बारे में, वो कौन सा टेस्ट है? Diagnostic test. यानी कि इस टेस्ट के बेस पे बच्चे को हम ये आइडेंटिफाई कर पाते हैं कि वो कहाँ पे गलतियाँ कर रहा है, फिर उसको हम remedial teaching देते हैं। इसी तरीके से नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें कहा गया है कि DIAGNOSTIC TEST का क्या पर्पस है। पेरेंट्स को फीडबैक देना पीटीएम में कि बच्चा कैसा कर रहा है, या फिर रिपोर्ट कार्ड बच्चे की फिल करना, या फिर उसी के अकॉर्डिंग जो बच्चा कर रहा है टेस्ट में उसी के अकॉर्डिंग समेटिव असेसमेंट बच्चे का प्रिपेयर करना, क्वेश्चन पेपर समेटिव असेसमेंट के लिए प्रिपेयर करना, या फिर बच्चे के लर्निंग गैप्स को समझना। देखिए बहुत ईजी है, DIAGNOSTIC TEST के जरिए हम ये जान पाते हैं कि बच्चे के लर्निंग गैप्स कहाँ पर हैं, ताकि उसके बेस पे बच्चे को remedial teaching दी जा सके। तो ये क्वेश्चन आपका प्रीवियस ईयर का था। इसी तरह से एक और क्वेश्चन पेपर में आया हुआ है, जैसे कि एक टीचर लैंग्वेज लर्निंग के दौरान कुछ एस्पेक्ट्स फाइंड करती है, जैसे कि reading with understanding a text on scientific concept. जैसे कि एक साइंटिफिक कंसेप्ट पे एक टेक्स्ट टीचर बच्चों को पढ़ा रही है, उन्होंने डिसाइड किया कि वो स्टूडेंट्स को जो डिफिकल्टी फेस करते हैं किसी पर्टिकुलर एस्पेक्ट में उसको खड़ा करेंगे। उन्होंने एक अलग से सेशन लिया, उनको सपोर्ट किया रीडिंग में, उनको समझने में हेल्प करी। तो वो क्या करने की कोशिश कर रही है यहाँ? Remedial teaching देने की कोशिश करिए, हायर ऑर्डर स्किल डेवलप करने की कोशिश करिए, थिंकिंग स्किल डेवलप करने की कोशिश करिए, टीचिंग के लिए फीडबैक है उनका। देखिए अभी हमने क्या देखा कि टीचर ने कुछ बच्चों को आइडेंटिफाई किया जो रीडिंग में प्रॉब्लम फेस करते हैं, फिर उनके लिए अलग से सेशन लिया ताकि उनकी रीडिंग इंप्रूव हो सके। कौन सा टीचिंग है ये? ये है remedial teaching, जहाँ बच्चों को सपोर्ट दिया जाता है उनकी स्किल को इम्प्रूव करने के लिए या लर्निंग गैप्स को फिल करने के लिए। So remedial teaching is correct answer. इसी तरीके से एक और क्वेश्चन है जो पेपर में आया हुआ है, जो है diagnostic test are administered to. Diagnostic test किस लिए कंडक्ट किए जाते हैं? ताकि बच्चों की डेफिशिएंसी यानी कमियां कहाँ पर है उनका पता लगा जा सके, या बच्चों को स्पेसिफिक प्रोग्राम में असेस करने के लिए, या बच्चों को लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट करने के लिए ताकि वो जॉब ढूंढ सके, या बच्चों की कैपेसिटीज को जज करने के लिए। देखिए अभी हमने इसका पढ़ा था कि DIAGNOSTIC TEST का क्या पर्पस है, बच्चों के क्या लर्निंग गैप्स हैं उनको आइडेंटिफाई करना, ताकि हम remedies उसी के अकॉर्डिंग प्रोवाइड कर सकें। So first option is correct. देखिए क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये प्रीवियस ईयर में कई बार आया हुआ है और कई बार ये क्वेश्चन आपको लैंग्वेज टू में भी देखने को मिलेगा। जैसे ये लैंग्वेज वन का क्वेश्चन है जहाँ इंग्लिश लैंग्वेज वन थी, तो लैंग्वेज टू में भी आपको सिमिलर पैटर्न पे क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। तो क्वेश्चंस की प्रैक्टिस जरूर करिएगा और क्वेश्चंस देखने के लिए आपको जाना होगा वेबसाइट पे। अभी तक के लिए इतना ही। बने रहिए हमारे साथ व्हाट्सएप, फेसबुक, Instagram, Telegram पे। इनके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। Thank you, have a nice day, stay blessed, stay tuned. Comment करना ना भूलें, सब्सक्राइब करना ना भूलें।